So, Hello Everyone, I am Kiran and welcome back to my channel and my channel name is In-in-Mom-On-Duty So, आज मैं review करूँगी Roop Mantra Cucumber Face Wash So, मुझे लगता है 2 और 3 वीक्स बिफोर मैंने Roop Mantra Face Cream review की थी और उसकी जो link है आप यहाँ पे i button पे click करके पा सकते है तो जब मैंने इस product को review किया तो मुझे बहुत सारी request मिलीती कि मैं इस face wash को भी review करूँ So, मैंने सोचा कि चलिए मैं इसे जब देड़ साल से इस face wash को use कर दी हूँ तो मेरे लिए बहुत ही असान है इसका review देना अभी आप सोच रहे हो कि मैं देड़ साल से इस product को क्यों use कर दी हूँ क्योंकि आपको पता है कोई-कोई जो product होते है वो मुझे इतने पसंद आ जाते है कि मैं उन्हें बहुत जल्दी से बन नहीं कर पाती और मुझे लगता है कि रूप मंत्रा जो face wash है उसी में से एक है तो यह जो रूप मंत्रा face wash है इसकी जो कीमत है वो हो है 83 रूपीज और इसके अंदर है मंजीष्ठा, नीम, हरिद्रा, खीरा, खुष्टा, लुद्रा, गृतकुमारी और मेंथाल और बेस माटेरियल तो बेसिकली यह जो face wash है यह आयुवेदिक face wash है इसके अंदर कोई harmful chemicals नहीं है तो यह सबसे अच्छी चीज है इस face wash के बारे में और सेकेट इसकी जो packaging है वो काफी study है आप easily अपने साथ carry कर सकते हैं अगर आप travel कर रहे हैं तो आपको packaging के साथ कोई दिक्कत नहीं होने वाली है और यह काफी affordable भी है उसके बाद यह जो product है इसकी जो smell है काफी strong है और इसकी smell काफी neem और cucumber mix type है और अगर आपकी बहुत जादा sensitive nose है और आपको इस kind of अगर smell पसंद नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि आपको यह face wash पसंद आएगा क्योंकि इसकी जो smell है जब आप face wash करते है तो काफी देर तक आपके साथ टिकी रहती है so maybe आपको वहाँ पर problem आ सकती है but for me it's like very refreshing and मुझे भी कभी कभी इसकी जो strong smell है वो थोड़ा सा दिमाग में pain करती है but still I manage and यह क्या बोलता है यह claim करता है कि purify skin by clearing impurity and blemishes तो इसके हिसाब से यह जो भी आपके impurities है वो निकालता है और आपके जो blemishes है उनको clear down करने के लिए help करता है so obviously हमारे जो skin पर बहुत सारे blemishes तो होते ही है and हर कोई चाहता है कि वो blemishes खतम हो जाए but मुझे नहीं लगता कि सिर्फ अकेला face wash आपके blemishes हटा सकता है नहीं अकेला face wash आपके blemishes नहीं हटा सकता अगर आप proper skincare करते है and proper daytime cream and sunscreen use करते तो आपकी जो blemishes है वो हट सकते but यह कुछ और ही बोल रहा है इसके जो consistency है वो gel kind of है काफी gel consistency है और मैं आपको दिखाऊंगी तो यह जो product है इस तरह से दिखता है काफी green gel kind of है and आप इसके अंदर कुछ red bits भी डेखेंगे जैसे आप यह देख सकते red bits हैं इसके अंदर so basically यह कोई आपके जो skin के ऊपर कोई exfoliator का काम नहीं करता है जब आप अपना face wash करते है तो यह जो exfoliator है यह food जाते है और ज्यादा मतलब आपके skin के अंदर चीजे डालते है ऐसा इस face wash का मानना है जो वो red red dots है वो जो आपके skin के अंदर जाके nutrition and vitamins अब आट करता है as per this product so basically आपको पता है मैंने बताया कि मैं इस product को देड़ साल से use कर देए यह product लगाने में काफी असान है easily आपके face पे आप लगा सकते है और काफी foam करता है and easily आप पानी से जब आप अपना mood होते हैं तो निकल जाता है so main thing कि यह actually आपकी जो skin को deep cleanse करता है impurities या dirt जो भी चीज होती है oil, extra oil यह सारी चीजों को निकालने में help करता है अगर आप बहुत थके हारे है और आपको कुछ refreshment चाहिए तो यह face pack बहुत ज़्यादा उस समय काम में आता है इसके अंदर जो mint है वो आपकी skin को cooling sensation देता है जो sensation काफी देर तक टिका रहता है almost like आदा घंटा तक आपको feel होता है cooling वाला effect और जब भी मैं face wash करती हूँ तो यह चीज मुझे काफी देर तक fresh रखता है तो यह एक चीज अच्छी है इस product के बारे में अगर आप बात करोगे blemishes की तो नहीं यह blemishes नहीं हटाता है पर आपकी skin को moisturize करता है आपकी skin को बहुत ज़्यादा dry out बहुत ज़्यादा नहीं करता अगर आपके extreme dry skin है तो हाँ आपकी skin को यह dry out करेगा बट अगर आपकी oily skin then this product is really good for you यह आपके जो extra oil को निकालेगा और आपकी skin को काफी hydrate भी बनाएगा तो this product मैं बोलूँगी की oily skin के लिए perfect है dry skin के लिए perfect नहीं है अगर आप एक बार यूज करना चाहते तो आप कर सकते है तो dry skin के लिए यह product बहुत अच्छा नहीं है basically मेरी भी dry skin है पर I don't know why I love using this product actually क्योंकि यह जो refreshment मेरे face पे आड़ करता है वो मुझे काफी अच्छा लगता है so जब मैं थकी हारी घर पर जाती हूँ तो यह face wash मेरी लिए perfect है तो मुझे refresh करने के लिए so अगर आप कोई ऐसा light face wash देख रहे है अगर आपको बहुत ज़दा skin problem नहीं है आपकी skin oily है तो यह product आपके लिए perfect है अगर आपको बहुत ज़दा skin problem है aging start हो चुकी है आपकी जो skin पे काफी दाग दब्बे है काफी pimple है तो मैं आपको बोलूगी कि आप कोई और face wash यूज कर सकते है यह face wash बहुत ही normal face wash है कोई extraordinary चीज मुझे इस face wash में नहीं देखी जैसे आपने देखा क इसकी जो cream मैंने बोला तो बहुत अच्छी है तो actually इसकी जो cream है वो बहुत अच्छी है बट as compare cream यह face wash इतनी अच्छी नहीं है तो इसलिए मैं आपको बोलूँगी कि as अगर आप try करना चाहते तो try कर सकते है बट नहीं इतना ज़्यादा मतलब मैं आपको इसे recommend नहीं करू यह था मेरा review on this root mantra cucumber face wash मैं आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंदाया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंदाया है तो please hit the like button मेरे चैनल को subscribe करिये अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे है तो and please comment down below कि अगर आपने यह face wash कभी use किया है अगर नहीं किया है औ आपको कैसा लगा था तो यह था मेरा review video I really hope you like it so till then bye and take care